बस्पा सूप्रीमो मयावती ने हाथरस भगदड कांद को लेकर एक बार फिर योगी सरकार पर हमला बोला है मयावती ने भगदड कांद की चार्जशीट में नराण शकार हरी और भोले बाबा का नाम नहीं शामिल होने पर नराजगी जताई है मयावती के बयान पर बाबा के वकील एपी सिंग ने पलटवार किया है उन्होंने कहा कि मयावती जले पर नमक छिड़क रही है मयावती को प्रदेश की जनता से प्यार नहीं है मामले में 4 अक्टूबर को कोट में अगली सुनवाई होनी है पहन मायावती जी जो की स्वयम उत्तरप्रदेश की 4 वार माननिय मुख्रमंत्री रही उन्हें बिल्गुल उत्तरप्रदेश की जनता से प्यार नहीं और वो आज भी लगातार नाराण साकार हरी जी मानव मंगल मिलन सा दभावना समागम के लिए हातरस में जो दुखद घठना हुई उस पर जले पर नमक छिड़कने का काम कर रही है उन्हें ना तो माननिय न्याई का आयोग जो 30 सदस्य जाच कर रहा उस पर भरोसा ना उत्तरप्रदेश की माननिय न्याई प्रणाली और मानियादारत पर भरोसा ना एसाइटी पर भरोसा ना उत्तरप्रदेश पुलिस पर भरोसा ना किसी भी जाच एजेंसी पर भरोसा लगातार नारान साकार हरीजु को व्यक्तिकत रूप से बदनाम करने के लिए उन पर लांचन लगाती हैं जूटे जूटे आरोप लगाती हैं